नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। बहुत वक्त लगा हमें आप तक आने में, बहुत फरियाद की खुदा से आपको पाने में। कभी तुम ये दिल तोड़कर मत जाना, हमने उम्र लगा दी आप जैसा सनम पाने में। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब कल का इंतज़ार मत करो, क्योंकि कल तुम्हारा इंतज़ार नहीं करता, इसलिए कल हमेशा कल आता है। अगर आपको खुद पर भरोसा है तो आप जिसे चाहते हो उसे हासिल करके रहोगे। कमज़ोर लोग ठोकर खाकर बिखर जाते हैं, लेकिन कोशिश करने वाले ठोकर खाकर एक इतिहास रचते हैं। फैसला आपके हाथ में है कि आपको क्या करना है। रिस्क लेना सीखो, जीत गए तो खुश हो जाओगे, अगर आप हार गए तो आपको सीखने को मिलेगा। आकाश तब रोशन होता है जब वह आग की तरह जलता है। इसी तरह जितना अधिक आप अपने आप को रगड़ते हैं उतना ही आप अधिक चमकेंगे। अधूरा ज्ञान कभी मत लो, क्योंकि अधूरा ज्ञान आधे जल से भरे घड़े की तरह होता है, काम आता नहीं मगर छलकता बहुत है। भलाई करते रहिए एक बहते पानी की तरह, क्योंकि बुराई एक कचरे की तरह होती है जो अपने आप किनारे आ जाती है। गलती आपके प्रयास की निशानी होती है, जबकि सफलता आपकी निशानी होती है। जीतने के लिए खुद में हौसला होना चाहिए, क्योंकि हारने के लिए बस एक डर ही काफी है। भीड़ में गलत राह पर चलने से अच्छा है कि अकेले खुद का राह निश्चय करो। वैसे भी शेर हमेशा अकेला ही चलता है। हार क्या है? मन के अंदर ठान लेना मुझसे नहीं होगा, ये हार है। हमेशा कुछ नया करने से डरना ये हार है। मुझसे नहीं होगा ये कहना हार है। तुम करो मैं बाद में करूंगा, ये हार है। जीत क्या है? कभी भी कुछ करने से नहीं डरना, ये जीत है। मैं करूंगा चाहे जो कुछ हो, ये जीत है। वक्त को मौका मत दो कि वो तुम्हारी जिद बदल दे, बल्कि तुम जिद पे अड़े रहो कि जिद तुम्हारा वक्त बदल दे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी कलर बन रहा है ग्रे कलर, और लकी जो नंबर है वो नंबर तीन रहेगा। सितारे कहते हैं कि दिन की शुरुआत सफलता से होगी आपकी। काम से जुड़े मान सम्मान और मेहनत का उचित श्रेय आपको मिल पाएगा। व्यक्तिगत जीवन में रिश्तों की तरफ खास ध्यान भी रहेगा आपका। आपके शब्दों से नज़दीकी रिश्तेदार आज थोड़े बहुत दुखी हो सकते हैं।
परिवार के साथ आप में से कुछ लोगों का विवाद उत्पन्न हो सकता है। आपसे छोटे व्यक्ति आपके निर्णय से सहमति नहीं दिखाएंगे। अपने अहंकार और गुस्से को आपको काबू में रखना होगा। विनम्रता, सहनशीलता, शीतलता आपको अपने अंदर लानी पड़ेगी। दूर की यात्रा अगर ना करें तो बेटर रहेगा। और हाँ, बाजार की उटपटांग चीज़ें मत खाइएगा। साथ ही में आज सितारे कहते हैं कि आज आपके मार्केटिंग या मीडिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट काम जो है वो कंप्लीट हो सकते हैं, जिससे कि आपकी जो आर्थिक स्थिति है उसमें काफ़ी हद तक सुधार हो सकता है। सुधार से रिलेटेड कई अवसर भी आपको मिल पाएंगे। किसी भी फ़ोन कॉल को नज़रअंदाज नहीं करना है आपको। हर कॉल को अटेंड कीजिए, क्या पता कोई कॉल आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। आज कोई फ्रेंड या रिश्तेदार आपकी भावनाओं का गलत फ़ायदा भी उठा सकता है। सचेत रहना होगा, कहीं से धोखा भी मिल सकता है, कोई फ्रॉड कर सकता है आपके साथ। ये सभी कुछ भविष्य से रिलेटेड जो है योजनाएं अधर में अटक जाएंगी। दूसरों से उम्मीद करने के बजाय अपनी काबिलियत पर भरोसा रखना ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप खुद की मेहनत पर, खुद के बलबूते पर सब कुछ ठीक कर सकते हैं। बस आपको खुद पर विश्वास होना बेहद ज़रूरी है। पैसे से जुड़े व्यवहार में सतर्क रहना होगा। लेन देन में सावधानी बरतिए। दोस्त या जान पहचान के लोगों के साथ हो रही लेन देन को कहीं लिख कर रखिएगा। दोस्त के द्वारा नया अवसर आपको मिल सकता है, फिर भी सारी बातों को अच्छी तरह से परख कर ही काम का फैसला लीजिएगा। आज घर या प्लॉट से जुड़े व्यवहार में प्रगति हो सकती है। लोन की प्राप्ति भी आसानी से हो पाएगी आपको। सोने की खरीदारी या बिक्री को भी टाल दें, थोड़े दिनों के बाद ही आप खरीदारी या बिक्री ज़रूर कीजिएगा। साथ में आज आपका अपने कार्यों के प्रति पूरी क्षमता के संगठित होना हर क्षेत्र में आपको सफलता दिलवा सकता है। आप तो हर मुश्किल मुकाम को परिश्रम के जरिए हासिल करने में सक्षम हैं। बातचीत के जरिए चल रहे कोई मसलों का हल भी मिल सकता है, समाधान हो सकता है। आज अप्रिय और अशुभ समाचार मिलने से मन कुछ व्यथित सा रहेगा, जिसका असर आपकी कार्यक्षमता पर भी पड़ता नजर आएगा आपको। बाहरी व्यक्तियों के साथ किसी प्रकार के बहस मुहासे में ना पड़िएगा, क्योंकि इसका जो नेगेटिव असर है वो आपके परिवार पर भी पड़ सकता है। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के बिजनेस और कैरियर के बारे में। आज साझेदारी से रिलेटेड व्यवस्था में किसी बात को लेकर संबंध आज थोड़े खराब हो सकते हैं, इसीलिए सावधानी बरतनी ज़रूर है आपको। खुद के व्यवसाय के लिए जिस कार्य के लिए आप प्रयासरत थे, आपने मेहनत की थी, उस काम की सिद्धि के लिए समय बहुत ही बढ़िया है, यानी कि आपको जो है सफलता हासिल लग सकती है। बैंक से जुड़े व्यक्ति मानसिक तकलीफ का सामना कर सकते हैं, जिससे जो है आपके घर का माहौल भी दूषित हो सकता है, यानी कि खराब हो सकता है।
आज मार्केटिंग से रिलेटेड कार्यों में ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है और अपने संपर्क सूत्रों को और भी ज़्यादा मजबूत बनाइए। नौकरी पेशा व्यक्तियों का कोई प्रोजेक्ट निरस्त हो सकता है, जिसकी वजह से उन्हें दोबारा मेहनत करनी पड़ेगी और उतना ही टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। आज स्टूडेंट्स को भी काफ़ी अच्छी जगह पर प्रगति हासिल हो सकती है। अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स को अच्छी जॉब मिल सकती है। इसी के साथ ही सितारे आपके बारे में ये भी कहते हैं कि आज आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा किसी पर भरोसा नहीं करना है, बल्कि अपने बलबूते पर ही सब कुछ करना है। धीरज मत खोइएगा आज। आज कई लोगों को थोड़ी बहुत हानि देखने को मिल सकती है, लेकिन ज़्यादातर जो है पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं आपको। तो चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कहती है कि किसी भी प्रकार का फैसला लेने में जीवन साथी की सलाह और सहयोग आपके लिए बहुत ही लाभदायक साबित हो सकता है। पारिवारिक वातावरण भी आज खुशनुमा बना रहेगा। एक दूसरे में काफ़ी अच्छी चीज़ें हो सकती हैं आप में। पति पत्नी के बीच बहुत ही अच्छी बातें होती नजर आएंगी। आप दोनों कहीं किसी रिश्तेदार के घर टाइम स्पेंड कर सकते हैं। पति पत्नी में आपसी सामंजस्य ठीक ठाक है। दोस्तों के साथ भी पारिवारिक गेट टुगेदर होने से पुरानी यादगार बातें ताज़ा हो सकती हैं। आज आप अपनी शादी की एल्बम को देखकर यादों को ताज़ा भी कर सकते हैं। पार्टनर के सहयोग से जीवन की कठिन परिस्थिति का सामना करने में आपको बहुत ही आसानी हो सकती है। आप ऐसे कुछ लोगों के पार्टनर्स को जो है कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपको उनकी सेहत का जो है भरपूर मात्रा में ध्यान रखना चाहिए, उन पर गौर फरमाना चाहिए। बात करते हैं हेल्थ की। हेल्थ कहती है कि मौसमी बीमारी का प्रभाव स्वास्थ्य पर पड़ सकता है, लेकिन ज़रा सी सावधानी आप जो है उससे बच सकते हैं। आपको देसी चीज़ों का सेवन ज़रूर करना चाहिए। छोटी बीमारी भी शरीर पर गहरा असर दिखा जाती है, इसलिए किसी भी बीमारी को अनदेखा मत करें। एसिडिटी की आप में से कुछ लोगों को तकलीफ हो सकती है। ज़्यादा चाय पीना एसिडिटी को निमंत्रण दे सकता है, इसलिए चाय की मात्रा आपको कम करनी चाहिए और हाँ, साथ में जंक और ऑयली फूड्स भी कम करने चाहिए। स्वास्थ्य आज कुछ नरम भी रहेगा। कमजोरी और मनोबल में कमी महसूस हो सकती है। इसके लिए जो है आपको उचित खान पान ध्यान रखना है और अपनी डाइट को संपूर्ण मात्रा में लेना है, ताकि दिन भर आपको एक्टिवनेस महसूस होती रहे और आप चुस्ती से हर काम को कर पाएँ। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है गायत्री मंत्र या सूर्य के मंत्रों का जो है जाप अवश्य करना चाहिए। इससे जो है आपकी जो हर चीज़ है उसमें बहुत ही बदलाव आता नजर आएगा। आपकी आपकी तरफ जो लोग हैं वो काफ़ी अट्रैक्टिव होते नजर आएंगे।
साथ में अगर आप जो हैं चंदन का तिलक अपने इष्ट देव को लगाते हैं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।